गुद इबनिंग नमस्कार कैसे हैं आप लोग मैं आपका दोस्त अंकित गुपता एक बार फिर पटेला सहर पंजाब से जुड़ा हूँ आज पूरा दिन काम करने के परशाथ मैं यहां पे आज जो अपना ब्लॉग बनाने जा रहा हूँ वो एक एत्यासिक जगा जो यहां पे स्री कालका माता जी का मंदिर है उस पर मैं अपना ब्लॉग तैयार कर रहा हूँ तो आज पूरे दिन काम करने के पश्यादा वोटल पहुंचा हूँ वहां से रेडियो होने के बाद अब मैं जा रहा हूं मंदिर की तरफ तो आज आपको इस मंदिर के दरसन कराऊंगा और इसके इतियास के बारे में बताऊँ हूँ कि यह मंदिर का बना और किष्णे बनवाया तो आज बने रही है मेरे साथ यह बहुत ही इतियासिक ब्लॉग होने वाला है और जुड़े रही है एंट तक तो अब यहां से चलते हैं हम लोग मंदिर की तरफ मेरा जो होटल मंदिर जाओंगा उसके बार डिनर करूंगा तो अब भी चलते हैं काल का माता जी के मंदिर की तरफ मैंने अपना रूम लोग किया और नीचे की तरफ चल दिया यह रिसेप्शन है जो कि होटल का रिसेप्शन है यहां पर मैं चाबी सम्मिट करके बाहर निकलूंगा जैसे मां काली की पूजा बेहद सुब और कल्यान कारी मानी गई है सुम और निशुम राक्षसा का बद करने के लिए देवी पारवती ने यह उग्रूप धारण किया मानिता है कि जो भक्त देवी काली की पूजा सच्ची स्रद्दा से साथ करते हैं उन्हें गुप्त सत्रों से मिलता है बोल काल का मता की जए यह मंदिर का मैन इंटरेंस है यहां से सभी असब दालू चेकिंग कराने के परशाथ मंदिर कोरिडूर में प्रवेश करते हैं मंदिर कोरिडूर की विवस्ता यहां की पंजाब पुलिस द्वारा देख रेक में की जाती है यहां पे सभी तर माता घर है वहाँ पे आप अपने जूते और चपल को संबिट करके आगे मंदिर की तरफ बढ़ सकते हैं मंदिर प्रांगण में ही आपको प्रिसाद माता की चुंदरी इस तरह की दुकानों की विविवस्ता की गई है जहां से आप प्रिसाद खरीद कर माता रानी की चड़ो में चड़ा सकते हैं लाज तोर पर लाई गई और यहां पर जो जले वाली जोती है वो भी बंगाल से लाई गी जो भी खंडन के तोर पर आज भी जल रही है मंदिर में नभरात्यों के दिनों यानि ौ दिनों में भक्तों की लाखों शंक्या में आना जाना होता है. मंदिर सब्सवें पांच बजे खुलता है और रात को नौ बजी तक खुला रहता है. रोजाना मंदिर के पुजारी देवि माँ को इसनान करवाते हैं और शंगार कराते नब्रात्यों के शमय नौ देवियों की पूजा भी विधिविधान के द्वारा शंपन होती है मंदर के आज पास मेला लगता है जिसमें लाकू सद्धालू आकर माथा टेकते हैं इसलिए इस एरिया में उन नौ दिनों के लिए बहानों का गुजरना रोख दिया जाता है आज माता का भबि सिंगार है जो आप टीवी पर भी देख सकते हैं बैशे पटेयला की शिरी काली देवी मंदर का निर्माड ज्याशत के राजा महाराजा बुपेंदर सिंग ने 1936 में कराया था हाला के मंदर का पूरा कराने के काम महाराजा कर्म शिंग के द्वारा किया गय तो फाइनली हम मातारानी के मंदिर पर पहुंचे हैं जो कि में मंदर प्राइंगड पर खड़ा हुआ हूँ तो अब इस में मंदर में एंटर कर रहा हूं तिर मैं आपको मातारानी के बहुत दर्शन कराऊंगा यहां पर पीछे मातारानी का मैं मंदिर है यहां पर में जा रहा हूं मंदिर की तरफ और मा जगत कलने आड़ी मा कालकाजी के दर्शन कराता हूँ या देवी सुसर्वबूते सुसक्ति रूपे इस संसता नमस्तस्ते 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 नमो नमा जै कालका मा यह कालक भभ्यमाता जीगी मूर्ती है जो कि छेपिट उचाई है काल का माता की चैक मंदिर से भाँ निकलने के पश्चाथ हम लोग मंदिर के कॉरिडॉर में पहुंचे यह मंदिर का भभ्य कॉरिडॉर है जो काफी बड़ी एरिया में बना हुआ है यहाँ पे अलग-अलग मंदिर है जैसे के श्री किष्म भगवान का मंदिर, हन्मान बावा का मंदिर, शंकर भगवान का मंदिर, बिश्नु भगवान का मंदिर इसमें तरह तरह के अलग-अलग मंदिर है यह खाफी प्राचीन और भब्य मंदिर बनाया गया है अब मैं थोड़ा सा आगे बढ़ा हूँ ये देखिए भब गुमबद अब मैं आगे बढ़ा तो यहाँ पे हम पहले मंदिर में जाते हैं माकालका जी के बाद जो कि ब्रंदावन से स्वेम काना जी यहाँ पे पधार हैं राधा और कृष्ण जी का ये मंदिर है तो मैं दोस्तों आपको भगवान कृष्ण के दर्सन घराता हूँ वलो बांके विहारी लाल की चै यह काना जी का परकिर्मा मार गये हैं यहाँ पे शद्दालू परकिर्मा करते हैं तो काना जी का नाम लेते जाते हैं श्री किष्ण गोबिंद हरे मुरारी एनात नारा यडवाशु देवा दोस्तों जब भी आप पट्याला सहर आएं तो इस मंदिर में ब्रह्मड जरूर करें इस मंदिर में ब्रह्मड करने के पस्चात आपके दुख, दर्द और कश्टों का निवारन होता है माता राणी आपको आसिरवाद देती है और आपका कल्याण होता है अब हम आगे बड़े तो हम आपको दिखाते हैं यहाँ पर हर मंगलवार को बाबा, हनुमान बाबा का कीरतन का संचालन सिरिय पवन गुपता जी दौरा किया जाता है हर मंगलवार को यहाँ पर काफी भीड होती है, बाबा का गुणगान होता है और बाबा भक्तों के संकट को हर लेते हैं अब हम अगले मंदिर की तरफ चलते हैं जो के भब्व, दिब्व और सुन्दर मंदिर है इस मंदिर की गुम्मद का निर्माट प्राचीन समय में कराया गया था अब हम आगे मंदिर की तरफ बढ़े तो हम आपको माता रानी के दिब्विदर्सन कराते हैं सीडियों से चड़ने के पस्चात हम मंदिर प्रांगण में आगे बढ़ दे हैं माता रानी अपने शिंगाशन पर ब्राजमान है जो के भब्य, सुन्दर और मनमोहक्षभी है माता रानी की माता रानी बहुत ही शुन्दर लिवाज में अपने स्थान पर बैठी हुई है अब हम आगे बड़े तो दोस्तों मैं आपको ये बर्गर्द का पेड़ दिखाता हूँ जो कि लगबग 200 से 500 साल पुराना पेड़ है और लोगों की सद्धा है कि यहाँ पे चुन्दरी और कलावा बांदने से आपके जो कश्ट होते हैं उनका निवारन होता है यहाँ पे पानी की विवस्ता बहुत अच्छी की गई है गर्मियों में लोग अपना समय निकालकर मंदिर में आते हैं अब हम थोड़ा सा आगे बड़े तो दूसरा बर्गत का पेड़ है यह भी काफी पुराना है जब मंदिर की स्थापना हुई थी तब इस मंदिर इस प आपको याद दिलाता है कि आप एक सनातनी हैं और मंदिर में आकर आप अपने शद्दा अनुसार पूजा करते हैं अब हम थोड़ा सा आगे बड़े तब आपको भगवान शंकर बाबा पार्वती माता और गनेशी भगवान के दर्शन कराते हैं इसमें नंदी रूप में ब्राजमान हैं हमारे नंदी बाबा मंदिर बहुत ही सुन्दर और मनमोहक बना हुआ है जैसे कि आप आगे देख रहे हैं यह फुबारा कितना मनमोहक है तो इस तरह के फुबारे पेड़ पौधे इस मंदिर में इस्तापित किये गए हैं अब हम थोड़ी दिर आगे बड़े तब आपको जो दिन में आपको रोशनी देते हैं उजाला देते हैं और पॉजिटिव एनर्जी देते हैं भगवान शूरे नारान जी का मंदिर तो आप अब दर्सन कर रहे हैं भगवान शूरे नारान जी के जो आपको सक्ति शक्स मंदिर में आता है तो उसके अंदर नेगेटिव एनरजी बहार हो जाती है और पॉजिटिव छबी आने लग जाती है अब हमारे बाबा सिरी बालाजी महराज के मंदिर का दर्शन कराता हूँ आपको यह हमारे बालाजी महराज हैं हनवान बाबा है जो कल्यूग में भक्तों का कल्याण कर रहे है बोलो शिया पतिराम चंदर की जै बोलो बालाजी महराज की जै दोस्तों यहाँ पे एक बोर्ड लगाया हुआ है जिसमें पूरा हनवान चालीसा और हनवान जी की आरती है इसके पश्चात यहाँ पे भी परक्रमा मार्ग है जो के हनवान बाबा की परक्रमा लोग करते हैं तो यहाँ पे आके अपनी 11, 21 और 101 परक्रमा करने के पश्चात अपने घर की तरफ आगे बढ़ते हैं तो मैं परक्रमा मार्ग के आपको जो बारा नाम है वो इसपे स्तापित किये गए है जैशिरीश बालाजी शालासर महराजी की जै यह बारा नाम है लोगों को अभी तक पता नहीं है कुछ बसक्सों को कि भगवान हनवान बाबा के कितने बारा नाम थे तो यह कल्योग में बारे नामों से हम लोग हनुमान बाबा को जानते हैं। अब हम इन नामों को देखते हुए और अब मैं अपनी मन और बुद्धी में उतारते हुए आगे बढ़ेंगे। हनुमान बाबा आप सभी भक्तों के कष्टों को दूर करें। अब हम थोड़ा सा आगे बढ़ें तो यह जोतर लिंग के बारा नाम है जोके हमारे देश में अलग-अलग जगे पर स्तापित है। बगवान गनेश जी की अद्वुद प्रत्मा है यहाँ पे। बोलो गनेश बगवान की जै। पारवती के लाल की जै। अब कलियोग के बाबा शिरी भैरोनात माराज के दरसन है। यहाँ पे भैरोबादा बहुत ही अद्वुद और सुन्दर बराजमान है। लोग यहाँ पे पूजा अर्चना और प्रिशादों का बित्रण करते हैं। इसके प्रिशाद हम आगे बढ़े। तो यह मंदिर का भारी छेतर है जहाँ पर तलाब की स्थापना की गई है। जो की बहुत ही अद्वुद और सुन्दर है। अभी इस समय इस तलाब में पानी नहीं है। लेकिन अगर गर्मियों की समय आते हो तो यहां पर पूरा तलाब पानी से भरा हुआ होता है। और यहां पर नोका बिहार होती है। पड्याला के आसपास के लोग यहां पर इंजॉय करने आते हैं। अपने फैमिली के साथ, बच्चों के शाथ और अपने बुजुर्क माबाब के साथ। यहां पर आके बहुत अच्छा लगता है। लोग समय स्पैंड करते हैं। और बाबा के दरसन करते हैं। मा कालगा जी के दरसन करते हैं। तस पस्चात अपने घर के लिए आगे बढ़ते हैं। जब हम थोड़ा सा आगे बढ़ें। तो यहां पर आप देखेंगे जल सेवा है। जो के सच, सुन्दर और साफ फानी आपको पीने को मिलता है। इस मंदिर की एक बहुत अच्छी खासियत है। कि आपको 12 महीने, 300 दिन, 24 गंटे, शुबह, दुपह, शाम, तीन प्रणाली में आपको बंडारे की विवस्ता होती है। आप शुबह, ब्रेकफास्ट यहां पर कर सकते हैं। दुपहर में खाना ले सकते हैं। साम को भी खाना ले सकते हैं। तो मैं आपको जो रशोई है, जो लंगर भवन है, उसके दर्शन करा रहा हूं। यहां पर आप कभी भी आके खाना खा सकते हैं। और अपनी स्रद्दा अनुशार दान देकर इस भव्य भंडारे में शयो कर सकते हैं। तो मैंने भी आप डिशीजन लिया कि मैं भी साम का खाना इस भंडारे और लंगर में लेता हूं। तो हमारे कुछ श्रद्दालू लोग बैठकर रहां पे बोजन प्राप्त कर रहे हैं। तो मैंने भी एक प्लेट ली और श्री महराज जी के हाथों से एक रोटे और ये बैठकर आलू की सब्जी का प्रिशाद लिया। प्रिशाद लेने के तश पश्चात मैंने जगे घ्रंड की और जैसे कि आप देख रहे हैं। मैं एक रोटी और बैगन का प्रस्ता खाके निकल रहा हूँ। जैसे कि गुरु महराज में लिखा है आप शबी मेरे हिर्दे में रहते हैं। मेरी शेवा और भक्ती का पूर आप शबी लोगों का हिर्दे से आभाँ। अब हम मंदर के बहारी और हैं। अब हम जो आगे बढ़ रहे हैं वह एक प्रशाद प्रणाली की तरफ आगे जा रहे हैं। जहां पर आपको प्रशाद मिलता है। यह कुछ हमारी कर्ण्याओं के लिए लिए लिखा गया है। और यह शेवा है जो लोग दिन में शेवा देते हैं। बंडारे में शेयो करते हैं। नवरात्रे में किन किन नौ लोगों ने नौ दिन में क्या कैशायो किया। यह उनके कुछ नाम और बोर्ड लिखे हुए हैं। आप कह सकते हैं कि पट्याला की आन बान और सान यहां के राजा ने इस मंदिर का जब निर्मार कराया तो उन्होंने सोचा था कि कल्यूंग में भक्तों का कल्याड होगा। तो शिरी कालिका मता की जै। कि शपाई का यहां पर विशेष ध्यान दिया जाता है आपको कतही गंदगी नहीं मिलेगी और अब मैं जिस लाइन में जा रहा हूं वहां पर जैसे माता ब्रशनों देवी में प्रशाद मिलता है बैसे ही यहां पर आप अगर मेरा ब्लोग की बीडियो पसंद की जाता है तो प्लीज लाइक करें सब्सक्राइब करें और मेरे वीडियो को शेयर करें थेंक्यू दोस्तों जय माता दी जय काल कमा दोस्तों आपको मेरी वीडियो कैसी लगी कमेंट करके जरूल बताएं अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें एंसेयर करें धन्यवाद